Hello friends, welcome to Sushma's craft and creation channel. Friends, आज हम शटल से ये एक ब्यूटीफुल सी ब्रॉड लेस बनाना सीखेंगे। मेरी बहुत सी फ्रेंड्स हमेशा रिक्वेस्ट करती हैं कि हमें कोई ब्रॉड लेस सिखाएँ जिसे हम अपनी साड़ी पे या दुपट्टे के साइडों में लगा सकें। तो इससे बढ़िया और ब्यूटीफुल लेस नहीं हो सकती। ये बहुत अच्छी फ्लोरल लेस है। इसको मैंने दो कलर्स के साथ बनाया है। एक रेड कलर है जिसका नंबर 046 है और एक पीच कलर है जिसका नंबर 00007 है। ये दोनों 20 जी गोला हैं। इसके अलावा हमें चाहिए एक शटल जिस पे हम रेड कलर लपेट लेंगे और एक हमें क्रोशिया हुक चाहिए 0.6 mm की या 0.5 कोई भी चल जाएगी और उसके साथ चाहिए हमें एक सीजर। थोड़ी सी लेस मैंने आपके लिए बना के रखी है ताकि आप इसका इफेक्ट देख पाएँ। अब मैं इसको सिखाऊंगी कि आप इसको स्टार्ट कैसे करेंगे और कंटिन्यू कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो आप इस लेस को भूल जाएं जो मैंने बना रखी है। जो दो कलर हमने लिए हैं पीच और रेड, उसमें हम दोनों को यहाँ पे स्क्वायर not लगा के ज्वाइन कर लेंगे। आप एक कलर से भी बना सकते हैं, अगर आप दो कलर से बना रहे हैं तो इसको यहाँ पे ज्वाइन कर लें। नॉट लगाने के बाद आपने इस थ्रेड्स के साथ वर्क शुरू करना है। तो मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ कि इसको किस तरीके से मैंने शुरू किया है। जैसे ये देखें, मैंने यहाँ से इस लेस को शुरू किया है। सबसे पहले एक रिंग बनानी होती है जो कि 18 डबल नॉट की है। हर 3 डबल नॉट के बाद हम एक पिकेट बनाते हैं और इस तरीके से यहाँ पे 5 पिकेट्स बनती हैं। तो सबसे पहले हम ये रिंग ही बनाएंगे। तो इसके लिए ये देखें, आप पीछे वाली लेस सारी भूल जाएं, आप सोचें मैं यहाँ से शुरू कर रही हूँ। तो आपने सबसे पहले रिंग बनानी है जिसमें 5 पिकेट्स होंगी, हर पिकेट 3 डबल नॉट के बाद होगी। लेकिन चूंकि मैं इसको कंटिन्यू भी कर रही हूँ तो सबसे पहली जो रिंग होगी वो मैं इसको पीछे वाली पिकेट के साथ ज्वाइन करूंगी। तो 3 डबल नॉट लगाते हुए 1 2 एंड 3। अब हम इसको पीछे वाले फ्लावर के साथ ज्वाइन करेंगे। ये देखें, ये जो पिकेट है इसके साथ इसको ज्वाइन कर लेंगे। आप चूंकि स्टार्ट कर रहे हैं, आपने यहाँ पे सिर्फ पिकेट ही बनानी है, ज्वाइन नहीं करना है। अब हम रिमेनिंग रिंग बनाएंगे जिसमें हम हर 3 डबल नॉट के बाद एक पिकेट बनाते हैं। ये पिकेट चूंकि कनेक्टिव हैं इसलिए हम इनको छोटा बनाएंगे।
तो ये देखिए हमारी फ़र्स्ट रिंग बन गई। चूँकि हमने पीछे ज्वाइन किया है तो हमारी फोर पिकेट नज़र आ रही हैं, लेकिन आपने स्टार्ट करना है तो आपकी ये फ़र्स्ट रिंग भी दिखाई देगी। तो आपने यहाँ पे फाइव पिकेट्स की एक रिंग बना लेनी है और इसको यूँ ज्वाइन कर लेना है। अब हम अपने मोटिव को फ्लिप करते हैं यूँ, और उसके बाद हम कॉन्टिन्यूशन का वर्क करेंगे। कॉन्टिन्यूशन के वर्क के लिए हमने सबसे पहले फोर डबल नॉट लगाने हैं और यहाँ पे हम पिकेट बनाएँगे। चूँकि मैं कंटिन्यू कर रही हूँ तो मैं इसको इसको पीछे वाली जो हमारा फ्लावर है उसके साथ यूँ अटैच कर लेती हूँ। अटैच करने के बाद हम एट डबल नॉट पिकेट और एट डबल नॉट लगाकर एक सेमी सर्कल बनाएँगे। एट डबल नॉट के बाद पिकेट, ये डेकोरेटिव पिकेट है, बड़ी भी बन सकती है। उसके बाद फिर से एट डबल नॉट लगाएँगे। ये सेमी सर्कल हमारा बन गया। अब हम फिर से ये जो हमारा मोटिव है इसको यूँ फ्लिप करते हैं और उसके बाद ये जो हमारी फोर रिंग्स हैं इनमें हम एट डबल नॉट ज्वाइनिंग और एट डबल नॉट लगाकर रिंग्स अटैच करते जाएँगे। एट डबल नॉट, अब ये जो फर्स्ट रिंग है इसके साथ इसकी ज्वाइनिंग करेंगे और फिर एट डबल नॉट लगाएँगे। ये देखिए रिंग बन गई, इसको हम खींच के कंप्लीट करेंगे। इसी तरीके से बाकी बची हुई हम जो पिकेट्स हैं इनमें भी एक एक रिंग अटैच करेंगे, एट डबल नॉट पिकेट और एट डबल नॉट. फ्लिप करते हुए हम सबसे पहले सेमी सर्कल बनाते हैं जो एट डबल नॉट पिकेट और एट डबल नॉट का बनेगा, फिर उसके बाद हम रिंग्स बनाकर अटैच करते जाएंगे।
सेमी सर्कल बनाने के बाद हम मोटिव को फिर से फ्लिप करेंगे और यहाँ पे रिंग अटैच करेंगे इस पॉइंट के साथ। हर रिंग जो है वो एट डबल नॉट ज्वाइनिंग और एट डबल नॉट की होगी। फिर से सेमी सर्कल और नेक्स्ट रिंग, थर्ड रिंग, फिर से मोटिव फ्लिप और फिर से सेमी सर्कल। तो ये देखिए हमने फोर्थ रिंग भी बना ली। अब हम सेमी सर्कल बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पिकेट्स तो हमारी फाइव हैं, लेकिन एक हम इसको खाली छोड़ देंगे क्योंकि ये पीछे वाले से अटैच होती है, इसलिए ये लूज ही रहेगी। तो यहाँ पे पीछे से तो कॉन्टिन्यूशन में कुछ आ नहीं रहा, इसलिए इसको लूज रहने देंगे। सिर्फ आपने फोर रिंग्स ही बनानी है। उसके बाद हम फिर से अब सेमी सर्कल बनाएँगे, लेकिन ये उल्टी डायरेक्शन में होगा। जैसे ये हमने रिंग बनाई है तो अब हम मोटिव को फ्लिप नहीं करेंगे। फ्लिप ना करते हुए हम ये जो थ्रेड है लाइट पीच कलर का, इसको बाहर की तरफ रखेंगे। ये देखिए ऐसे, और उसके बाद हम एट डबल नॉट लगाते हैं। One two three four five six seven eight. Eight double knot लगाने के बाद हम पिछले फ्लावर की पिकेट के साथ इसको अटैच कर देते हैं और फिर से एट डबल नॉट लगाएंगे। One two three four five six seven and eight. अब उसके बाद फिर से हम एक पिकेट बनाते हैं छोटी, ये ज्वाइनिंग पिकेट है, छोटी बनाएंगे और फोर डबल नॉट लगाएंगे। One two three and four. तो ये हम देखें, इसको फ्लिप नहीं किया तो ये सेमी सर्कल इस तरीके से बनेगा। अब उसके बाद हम मोटिव को फ्लिप करते हुए यहाँ पे ये वाली रिंग बनाएंगे जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। लेकिन इसको अब हमने ज्वाइन भी करना है। मैं आपको साथ के साथ बताती हूँ कि इसको कैसे हमने आगे बनाना है। तो रिंग कैसे बनाते हैं, हर थ्री डबल नॉट के बाद पिकेट बनाते हैं। तो सबसे पहले हम थ्री डबल नॉट लगाएंगे।
One, two and three. और उसके बाद हम इस रिंग को इस पीछे वाले फ्लावर की पिकेट के साथ अटैच करते हैं। बाकी की फोर पिकेट्स हम थ्री डबल नॉट के गैप के साथ बनाते जाएँगे और रिंग को कंप्लीट कर लेंगे। बस इसी तरीके से हमने कंटिन्यू करते जाना है। तो ये देखिए हमने फोर पिकेट्स बना ली है। एक पिकेट ये थी जो हमने पीछे वाले रिंग के साथ अटैच कर दी। उसके बाद हम मोटिव को फ्लिप करते हैं और फिर सबसे पहले कॉन्टिन्यूएशन के वर्क में फोर डबल नॉट लगाते हुए इसके साथ ज्वाइन करेंगे और फिर एट डबल नॉट पिकेट और एट डबल नॉट लगाएँगे। तो ये देखिए हमारी सेमी सर्कल बन गया। अब फिर से हम मोटिव को फ्लिप करेंगे और उसी तरीके से जैसे हमने पिछले फ्लावर में बनाया था, eight double knot joining, eight double knot ring, एक रिंग, दो रिंग, तीन रिंग, चार ring, one two three four, ये चारों रिंग्स यहाँ पे बनेंगी। और फिर हम दोबारा उसी तरीके से जैसे यहाँ पे बनाया है सेमी सर्कल बनाते हुए पिछले वाले से अटैच करेंगे, एक पिकेट यहाँ एक्स्ट्रा बनाएँगे, फिर फोर डबल नॉट बनाएँगे और फिर उसके बाद ये वाली रिंग दोबारा बनेगी। बस इसी तरीके से हमने इसको रिपीट करते जाना है। I hope आपको अच्छे से पता लग गया होगा कि मैं किस तरीके से बना रही हूँ। तो इसी तरीके से हम कंटिन्यू करते हुए इस ले को, लेस को जितना बड़ा चाहे बना सकते हैं। आप इस लेस को साथ के साथ प्रेस करते रहें ताकि ये बिल्कुल फ्लैट और नीट दिखाई दे। इस फ्लोरल लेस को आप अपने नेकलाइन पे भी बना के लगा सकते हैं, जैसे सेंटर पट्टी बनाना चाहें तो इस तरीके से आप सेंटर पट्टी बना के सेंटर में लगा सकते हैं। इवन इसको डबल भी कर सकते हैं, दो पट्टी को जोड़ के ये देखें इसको हम इस तरीके से बनाएंगे। इधर भी एक पट्टी इसी तरीके से डबल बना के आपस में यहाँ पे ज्वाइन करते करते इसको डबल कर लेंगे। तो ये हम नेकलाइन के ऊपर भी इस पट्टी को लगा सकते हैं। और बाकी आप अपनी sarees पे, सूट्स पे, कहीं पे भी इस सीधी टेप लेस को तो आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में एम्बेलिश कर सकते हैं। ऐसे ही सुंदर सुंदर लेसेस और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स देखने के लिए मेरे चैनल को maximum like, share and subscribe करें। Thank you so much. Bye bye.